ओम गंगा तरंग रमणीय जटा कलापम गौरी निरंतर विभूषित वाम भागम नारायण प्रियमनंगमदापहारम वाराणसी कुलपतिं भज विश्वनाथम। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल आचार्य वाणी में, और मैं आचार्य विक्रमादित्य आपके साथ हूं। और हम समय समय पर आपके लिए ग्रहों का परिवर्तन का प्रभाव किस प्रकार से होगा, क्या प्रभाव आपके जीवन में उत्पन्न करेगा, बताते ही रहते हैं। और बहुत सारे लोगों के लाइक्स बहुत आते हैं और बहुत सारे प्रश्न भी भेजते हैं। हम प्रयास करते हैं कि व्हाट्सएप के माध्यम से जितने प्रश्न आ रहे हैं उनको जल्दी से जल्दी उपाय जवाब भी दें। अब सूर्य परिवर्तन की तरफ चले गए हैं और सूर्य का ये परिवर्तन कुंभ राशि में जो परिवर्तन है बहुत महत्वपूर्ण है। पूरे संसार में परिवर्तन लाने का योग बनाता है, ऋतु परिवर्तन करने का योग बनाता है। सर्दियां समाप्ति की तरफ जाती हैं और इसी कुंभ के परिवर्तन से पूरे विश्व में नया उदय करते हैं, प्रकृति प्रस्फुटित होती है नए रूप से। बसंत का मौसम सुंदर तरीके से आता है भारतीय संस्कृति में और ये नव जीवन, नव संस्कृति, नव आनंद को प्रस्फुटित करने का सुंदर योग बनाता है। कर्क राशि वालों के लिए भी ये परिवर्तन थोड़ा ध्यान रखने वाला दिखाई देता है, महत्वपूर्ण है बहुत अच्छे से। देखिए, आपके सूर्य जो है ना वो द्वितीय भाव के स्वामी हैं। सूर्य जो है वो विशेष तौर पर धनेश है। सूर्य जो है कुटुंब के स्वामी है। सूर्य जो है नेत्र के स्वामी है आपकी राशि के अनुसार से। सूर्य जो है वो कई प्रकार से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण ग्रह माने जाते हैं। धन के संबंध हो गया, धन तो वैसे ही सबसे महत्वपूर्ण है और वहां के स्वामी सूर्य वो आपकी राशि के अनुसार से, और वो परिवर्तित कर कर आपके राशि से विशेष तौर पर आपके जहां के राशि के स्वामी है वहां से बिल्कुल दृष्टि डालने के योग बना रहे हैं। और शनि महाराज ने जिस प्रकार से कई भी लंबे समय से कर्क राशि वालों के लिए कई कष्ट देने के योग बना रखे थे, और सूर्य के प्रभाव से वो भी लोप हो गए हैं। देखिए, सूर्य जब आरूढ़ होते हैं अपने घर घोड़े ऊपर, अपने रथ पे आरूढ़ होकर लगातार यात्राएं चलती रहती हैं और यात्रा से रुकते नहीं है, सूर्य कहीं नहीं रुकते। और जब वो परिवर्तन कर कर आपके अष्टम भाव में शनि की राशि में पुत्र के घर सूर्य आए हैं, तो उनके सम्मान में, सूर्य महाराज के सम्मान में शनि जो है सबसे हठी ग्रह माने जाते हैं और वो भी निस्तेज हो गए हैं। उन्होंने भी अपने सम्मान के तौर पर अपने प्रकाश को लोप कर लिया कि प्रभु आप आए घर पे, स्वागत है आपका। तो इस प्रकार से शनि हो गए हैं चुप, और यही आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि शनि का चुप हो जाना आपके लिए धनागमन की सूचना उपस्थित करता दिखाई दे रहा है, आपके लाभ के मार्ग को प्रशस्त करता दिखाई दे रहा है, आपके कुटुंब को ठीक करता दिखाई दे रहा है। क्योंकि यही, चाहे वो एक महीने के लिए, क्योंकि अब शनि महाराज तो ढाई साल चलते हैं, लेकिन कम से कम एक महीने धन के आमदनी के मामले में सूर्य का परिवर्तन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव उत्पन्न करने के योग बनाने वाला है। तो हमें साफ साफ दिखाई देता है, आपके लिए बहुत सुंदर योग है। ऐसे में विशेष तौर पर आपको कुछ मामलों में खासतौर पर ध्यान रखना चाहिए। अब जो अष्टम भाव है ना, वो बड़ा महत्वपूर्ण भाव है जहां सूर्य जा रहे हैं। ये कहा जाता है बंधन का भाव है, ये कहा जाता है मृत्यु का भाव है, ये कहा जाता है मिस्ट्री का भाव है।
संपूर्ण योग विज्ञान का भाग भी अष्टम भाव माना जाता है, रहस्यों का भाव माना जाता है अष्टम भाव, ठंडा भाव माना जाता है। और ऐसे में सूर्य का यहां जाना आपकी राशि के अनुसार से बड़ा महत्वपूर्ण है। सूर्य जो है बड़े तेजवंत स्वामी हैं और ऐसे में ध्यान रखते हुए कार्य करने की जरूरत है। आपके कुछ कर्म गलत रास्ते जा सकते हैं और वो आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके लिए खास तौर पर, और विशेष तौर पर ध्यान रखते हुए कार्य नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं फंस सकते हैं। और ऐसे में हो सकता है कि आप कई अनैतिक कार्यों में लिप्त हो जाएं या योग बन जाए, तो ऐसे में थोड़ा सा ध्यान रखते हुए कोई गलत काम, मिस्ट्री वाले काम, जो रहस्य वाले काम होते हैं, छुपा के, संसार से छुपा के कार्य कर सकते हैं, उन सब कार्यों में यानी आप की इन्वॉल्वमेंट होने के योग बन सकते हैं। जो संसार के प्रकाश में ना आए, रहस्यमय काम करने वाले हों, और उन सब कार्यों में आपकी इन्वॉल्वमेंट कुछ बढ़ती दिखाई दे रही है। सूर्य का ये परिवर्तन यहाँ इस प्रकार का प्रभाव उत्पन्न करता है। ध्यान रखिएगा, कहीं ना कहीं कोई ना कोई दोस्तों के साथ ऐसे में जुआ इत्यादि, सट्टा इत्यादि, ऐसे कर्मों में भी आपको लोग प्रवोक कर सकते हैं। ध्यान रखते, गलत संगत से आपको बचने का प्रयास करना चाहिए। ये ग्रह दिखाते हैं। यदि किसी बच्चे की राशि में इस प्रकार का योग है, आपके घर में कोई बच्चे की कर्क कर्क राशि है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों के अनुसार से कहीं गलत संगत में बच्चा ना फंस जाए, इस बात को भी माता पिता को ध्यान रखते हुए कार्य करने का प्रयास करना चाहिए। कब समय अच्छा है, ऐसा नहीं होता कि बच्चा कोई खराब होता है, संगत गलत मिल जाती है, ग्रहों का योगा योग बना, समय बना और वहां वो खिंचता चला गया। और ऐसे में यदि आपको ज्ञान हो तो आप उसको थोड़ा सा नजर रखकर उसके जीवन में होने वाले अशुभ परिवर्तन को शुभ की तरफ थोड़ा सा अंकुश लगा के परिवर्तन करने का योग बना सकते हैं। ग्रह योग दिखा रहे हैं कि कई प्रकार की चिंताओं से भी मुक्त, विशेष तौर पे आपको ग्रसित होने के योग बन सकते हैं। ध्यान रखिएगा, सूर्य का अष्टम भाव में जाना चिंताओं को बढ़ाने वाला भाव माना जाता है, अननेसेसरी की चिंताएं। एजुकेशन के संबंध में तो मुझे दिखाई देता है ग्रह दृष्टिकोण से एक शुभ प्रभाव रहेगा, क्योंकि शनि हो जाएंगे अस्त। जिन बच्चों के एग्जाम आ रहे हैं उनके लिए सफलता, बुद्धि सही रूप से कार्य करने के योग बन सकते हैं। यानी कर्क राशि वालों के लिए ये समय जो है एग्जाम वाला बच्चों के लिए जो है वो बड़ा अच्छा दिखाई देता है, उसमें उन्नति की, क्योंकि शनि महाराज बाय किसी भी कारण से यानी कि प्रकार ने जैसे सूर्य ने अस्त कर दिया तो उनका जो दृष्टि पड़ रही थी विद्या बुद्धि वाले भाव में, वो एक आपके लिए बच्चों के लिए बहुत पॉजिटिव दिखाई देता है और ऐसा योग बनता दिखाई दे रहा है। इसके अनुसार से आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और ऐसे में यदि आप अन्य स्थिति का ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा आपके अंदर रिजिडनेस बढ़ जाएगी। ग्रहों का परिवर्तन दिखाता है कि अननेसेसरी की रिजिडनेस बढ़ने के योग बन जाए तो, लेकिन क्रिएटिविटी भी बढ़ाता दिखाई दे रहा है, कुछ नई चीज का प्रभाव प्रादुर्भाव भी उत्पन्न करता दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में आपके लिए ग्रह दृष्टिकोण से कुछ उपाय करने बहुत जरूरी है। और हमारे दृष्टिकोण से एक छोटा सा उपाय, गौ सेवा।
हरी घास या विशेष तौर पर आपकी राशि के अनुसार से हम बात करें तो वो बाजरा भी ले सकते हैं आप। भिगो के बाजरे को अच्छे से और फिर उसको गाय को खिला दीजिए। घास खिलाइए, ज्वार खिलाइए और बरसम खिलाइए, किसी भी प्रकार से मक्का का जो हरा जो मिलता चारा, घास चारा मिलता है, वो सब यदि आप अपने हाथ से खिलाना बहुत अच्छा रहेगा। और सूर्य का संबंध विशेष तौर पे गेहूं से भी होता है, तो गेहूं को भिगोकर और विशेष वो भी खिला सकते हैं या रोटी अपने हाथ से खिला सकते हैं। नित्य प्रति इन दिनों में ये छोटे छोटे उपाय जो हमने आपके समक्ष रखे ये अवश्य करें। और गौ सेवा सबसे श्रेष्ठ उपाय है आपकी राशि के अनुसार से। सूर्य को अर्घ दें। और ऐसे में एक बात तो ध्यान रख लीजिए, माघ राशि, माघ के महीने में विशेष तौर पर सूर्य का जन्मदिवस भी आता है। माघ के महीने में जो सूर्य का जन्मदिवस होता है, संपूर्ण रूप से किसी भी व्यक्ति के जन्मदिवस पे यदि उसको विशेष तौर पे यदि उनका आशीर्वाद देने का प्रयास किया जाए, उनको विशेष तौर पर विश कर दिया जाए, तो क्या होता है, वो एक संबंध बन जाता है, कनेक्ट बन जाता है। तो ये कनेक्ट बनाने का तरीका कि हमने को ध्यान रखा। भानु सप्तमी, माघ मास के में शुक्ल पक्ष की सप्तमी को भानु सप्तमी कहा जाता है और ये सूर्य का जन्म दिवस है, सूर्य की जयंती मानी जाती है, शास्त्र में वर्णित है, मैंने नहीं बनाई है। बहुत सारे लोग तो समझते ही नहीं है, ज्योतिष केवल व्यवसाय के दृष्टिकोण से करते हैं। शास्त्र को पढ़ेंगे तो पता चलेगा। तो ये भानु सप्तमी सूर्य का जन्मदिवस मानी जाती है, सोलह फरवरी को पड़ेगी, तो विशेष तौर पर भगवान सूर्य को अर्घ दें। हो सके तो भगवान सूर्य को तांबे के लोटे से एक जल डालकर, थोड़ी सी रोली डालकर और थोड़ा एक पीला पुष्प डालकर ओम गणेश सूर्य आदित्याय नमः इस मंत्र का जप करते हुए उनको अर्घ दीजिए। ईश्वर की कृपा से भगवान सूर्य आपकी कीर्ति में वृद्धि करेंगे, जितने दोष हैं उनको हर लेंगे और सूर्य ही आरोग्यता को देने वाले हैं। और यदि नित्य प्रति सूर्य होकर हर रोज ये उपाय कर ले, छोटा सा उपाय, सूर्य को जल देने का उपाय कर ले, तो देखिए जल देने का भी एक तरीका है। कहा जाता है कि स्नान करने के उपरांत सूर्य की रोशनी में जाएं और जो सूर्य की रोशनी आपके शरीर पर पूरी तरह से पड़नी चाहिए और जब जल दें तो इस प्रकार से ऊपर से लोटा गिरना चाहिए और सूर्य की रोशनी उस जल के अंदर से निकलकर आपके शरीर पर पड़नी चाहिए। और एक बात का और ध्यान रखना चाहिए, सूर्य का जल देते वक्त जो जल आप दे रहे हैं उनकी छींटें आपके पैर पे नहीं आनी चाहिए। इन बात का हमें क्या व्यवस्था थी, जब गंगा नदी में खड़े होकर, तालाब में खड़े होकर पहले अर्घ देने की व्यवस्था की जाती थी। तो ऐसे में थोड़े ऊंचे स्थान पर खड़े होकर आप यदि ये उपाय कर लें तो ईश्वर की कृपा से ये जो वाइटलिटी को बढ़ाने वाला समय है, सूर्य के विशेष तौर पर प्रकाश को लेने वाला समय, ये उपाय है, संपूर्ण रूप से कष्टों को दूर करने वाला रहेगा। खैर, हमने आपको बहुत कुछ समझाने का प्रयास किया और इसके बाद भी कोई प्रश्न मन में हो तो चिंता ना करें, व्हाट्सएप के माध्यम से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हम समान प्रश्नों को समय समय पर ऊपर देते रहते हैं, जो भी आप हमारे चैनल पर भी लिख के भेजते हैं उन सब सजेशंस को, उन सब सुझावों को, उन सब के प्रश्नों को निदान भी देने का प्रयास करते हैं।
तो ये तो ज्योतिष का विषय है और इसके अनुसार से हम गोचर में जो ग्रहों का परिवर्तन है वो आपको अवश्य समय समय पर बताने का प्रयास करते हैं। और इसके साथ और भी बहुत सारा ज्योतिष का भाग है, जन्म पत्री और बहुत सारे ग्रहों का जो मूल भाव है उसके अनुसार से ग्रहों का प्रभाव क्या रहेगा, उसके लिए आप बृहद रूप से ज्योतिष का लाभ लेने का प्रयास कीजिए। हमने बहुत सारे लोगों के साथ जब हम कंसल्ट करते हैं तो बड़ा विचित्र विडंबना। अभी कुछ दिन पहले मेरे हमारे पास एक व्यक्ति जन्मपत्री दिखाने आए और हमने जन्मपत्री जब देखी तो उनके मूल रूप से दशा चल रही थी एक, और वो दशा बहुत शुभ थी लेकिन फल नहीं दिखा रही थी। और व्यक्ति ने जन्मपत्री भी कई जगह दिखाई हुई थी। हमने पूछा भाई जन्मपत्री कहीं दिखाई थी पहले? तो जब देखा बोला हाँ जी दिखाई थी, और उन्होंने कहा कि आप जिस दशा के बारे में बोल रहे हो, और वो बोला वो दशा सबसे कष्टकारी है, इसी कारण से कष्ट हो रहा है। जबकि वो दशा योग कारक ग्रह की थी और बहुत सुंदर थी, उससे उन्नति के योग बन रहे थे। लेकिन ज्योतिषी महाराज सो कॉल्ड जो आज की तारीख में जो तथाकथित तौर पर बाढ़ सी आ गई है, हर कोई ज्योतिष विज्ञान के अनुसार बिना परंपरा के कार्य करने का सुंदर तरीके से अपने आप को उपस्थित करने का प्रयास कर रहे हैं, वो बड़ा भयावह हो गया है। उन्होंने मूल रूप से गोचर का प्रभाव देखा ही नहीं था, साढ़े सात ही चल रही थी, उसको ज्ञान ही नहीं था ज्ञान करने के लिए, और फिर बेचारा पता नहीं कौन कौन से उपाय व्यक्ति के जीवन में कराए जा रहे हैं, लाखों रुपए लोग खर्च कर रहे हैं। देखिए भाई, ज्योतिष दृष्टिकोण से आप समझने का प्रयास कीजिए, पैसे खर्च करना से कोई ग्रह का उपचार नहीं होने वाला है। भाव समर्पित करने का प्रयास करें। सूर्य को यदि ठीक करना है आपके लिए तो हमने उपाय बताया ना, भगवान को अर्घ दीजिए, उतने से प्रसन्न हो जाएंगे। और क्या शास्त्र में वर्णित है, तो ये छोटे छोटे उपाय शास्त्र में जो वर्णित है हम वही आपके समक्ष बताने का प्रयास करते हैं, उनको ही करेंगे तो जीवन में कल्याण का मार्ग प्रशस्त होगा। नहीं तो दुकानें खुली हैं, कोई नग बेच रहा है, कोई कुछ यंत्र बेच रहा है, कोई कुछ और बेच रहा है, और उन्हीं प्रपंचों में व्यक्ति फंस के रह जाता है। वास्तविक तौर पर समस्याएं फिर मन में दुख देती हैं, ये सब प्रपंच है। देखिए, अब आपका विशेष तौर पर आपको समझना है कि आप किस दिशा में जाना चाहें। दुकान है, दुकान अने, अनेक प्रकार की खुली है। अब आप जहां किस्मत से फंस जाएंगे आपको वो ढूंढना पड़ेगा, प्रयास करना पड़ेगा, सही दिशा आपको प्राप्त हो जाए। तो हमने इसी कारण से ये संस्थान मेरे पिता आचार्य श्री केशव देव जी ने हमारे ने स्थापित किया आज से करीब करीब साठ साल पहले, और सुंदर तरीके से ये कार्य हम आश्रम में के द्वारा करते हैं। आप भी हमारे विवेकानंद योगाश्रम में सादर आमंत्रित हैं। बहुत सारे क्रिया समय समय पर कार्य चलते हैं, नित्य प्रति करीब आठ घंटे का यज्ञ चलता है आश्रम पर, उसमें भी आप सम्मिलित हो सकते हैं हर रविवार वाले कार्यक्रम में। बहुत सारे और सुंदर कार्यक्रम रहते हैं। अभी शिवरात्रि आने वाली है, उसका एक बहुत बड़ा कार्यक्रम आश्रम पे रहेगा, जिसमें भगवान शंकर के पार जो पार्थिव शिवलिंग है उनका निर्माण करके उनका रुद्राभिषेक करने का सुंदर कार्यक्रम रहेगा। आप समस्त रूप से यदि आश्रम से जुड़ेंगे तो उन समस्त कार्यक्रम में शामिल हो सकते हैं और प्रभु कृपा से जीवन में कल्याण का मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं। हमारा ये विवेकानंद योगाश्रम एक बहुत बड़ा संस्थान है, यहाँ बहुत सारे कार्य होते हैं। हॉस्पिटल बनाया है हम लोगों ने, सौ बेड का योगा नेचुरोपैथी, प्राकृतिक चिकित्सा, आयुर्वेद का एक सुंदर हॉस्पिटल है और भारत सरकार के साथ पैनल पे है और बहुत सारे लोग इसका लाभ लेते हैं। विभिन्न बीमारियों में भी उनकी ज्योतिष के द्वारा, योग के द्वारा, मंत्र विज्ञान के द्वारा, यज्ञ विज्ञान के द्वारा चमत्कारिक लाभ मिलता है। हमने ये देखा प्रत्यक्ष रूप से, व्यक्ति बीमार था, कोई कार्य नहीं कर रहा था, कोई वही दवाइयां काम नहीं कर रही थी, और जब उनके लिए महामृत्युंजय मंत्र का अनुष्ठान किया गया तो वही दवाइयां, वही समय बदल गया और वही लाभ देने के योग बनाने लगा। तो आपका भार यदि कट जाए तो कष्ट दूर होने के योग बन जाते हैं।
तो इन सब सिद्धांतों को समझते हुए भारतीय संस्कृति में जो मंत्र विज्ञान, योग विज्ञान, यज्ञ विज्ञान, सब चीज़ का विधान, सहस्त्रों शाखाओं का विधान व्यवस्थित किया गया है, उन सब का लाभ आप लें। जुड़े विवेकानंद योगाश्रम से, फोन नंबर आपके सामने स्क्रीन पर है और यदि कोई खास समस्या है तो व्हाट्सएप के माध्यम से आप अपने प्रश्नों को हमें भेज सकते हैं। हम देने का प्रयास करेंगे आपको बहुत जल्दी निदान। नमस्कार, धन्यवाद।